वेलेकम बैक्टो को लेंट आप कैसे हो दोस्तों मैं बहुत अच्छा और मैं उमीद करता हूं कि आप लोग भी अच्छी होंगे दोस्तों हेरा फेरी 3 से बहुत बढ़ी अपडेट निकले आई है एक बहुत ही अलग चीज हो रही है अब हेरा फेरी की कास्टिंग को लेकर ल कावन ने लीड रोल निभाया था कॉमेंट से भरपूर इस मूवी को आज भी लोग देखना पसंद करते हैं एहरा फेरी अपनी कास्टिंग को लेकर कुछ दुनों पहले चर्चा में आ गई थी यह सुनने में आ रहा था कि अक्षो कुमार ने इस मूवी से किनारा कर लिया और उनकी जब कार्थिक आर्डियन को बुलाया गया है यह खबर सोशल मेडिया बे आते ही फैंस ने हला मचा दिया और वो अक्षो कुमार को दुबारा से फिल्म में वापस बुलाने की अपील करने लगे अब इस फिल्म को लेकर सुनिल शेटी ने एक बहुत बड़ी एहम जानकारी दिया उन्होंने कहा है कि राजु शाम और बाबु राओ इन तीनों के बिना हेरा फेरी की कलपना भी नहीं की जा सकती उन्होंने कहा कि मैंने हमेशा से लोगों में यही कहा है कि राजु के बिना शाम नहीं और शाम के बिना बाबु राओ नहीं और इन तीनों के अपडेट वाला ने भी अक्षकुमार से इस बारे बात्चीश करने ही कोशिश किये लेकिन एक बात और एक अक्षकुमार ने एक शो के दुरान इस मुवी का इस्सा बनने से इंकार कर दिया था उन्होंने ये कहा था कि मुझे ये स्क्रिप पसंद नहीं आई और मैं इस मुवी में दुबारा वापिस आ सकते हैं और एरा फेरी अगर बनी तो इन तीनों के साथ ही बनेगे वरना नहीं बनेगी तो आप क्या सोचते हैं इस मूवी के बारे में आपकी क्या प्रेडिक्शन है आप मुझे कमेंट करके बताएं तो मिलता हूं फिर अगली वीडियो में तक्ष्मार वाचिए!